पाकिस्तान ने कभी सपने वे भी नहीं सोचा था कि दुनिया की बड़ी ताक्तों के सामने भारत के प्रधानमत्री नरेद मोदी उसकी धजिया उड़ा देगे जी हाँ दोस्तों खबरों के सिल्सिले को आगे बढ़ाते हुए यदि आप दोस्तों चैनल पर हमारे नहीं हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब पर ले ताकि ऐसी खबर हम आप तक हमेशा पहुचा सके जी हाँ दोस्तों संगाई सहयोग संगठन यानी स्यो समिट के दुरान प्रधानमत्री नरेद मोदी ने जो किया उसे देखकर के इमरान खान के चेरे पर हावाया उड़ गई इमरान खान के साथ पूरे दुनिया देखती रह गई और प्रधानमत्री मोदी अतंकवाद के मुद्धे पर एक-एक करके पाकिस्तान को बेनकाब करते रहे इससे पहले पूरे सिखर सम्मेलन के दुरान प्रधारमत्री मोदी ने इमरान खान को तो पूरी तरह से नजर अंदाज किया दुनिया की महासत्यों को भी ये साफ कर दिया कि जब तक पाकिस्तान नहीं सुधरे का उससे कोई बाचित नहीं होगी जिहाँ हैं तो पर्धान मत्री नरेद मोदी ने जिस वक्त एक एक करके दहसत गर्धो और उनको पनाह देने वालों देशों की हकीकत बया कर रहे थे उस वक्त सामने बैठे पाकिस्तान के परधान मत्री इमरान खान के चहरे का रंग उड़ा हुआ था ये प्रधानमत्री मोदी की कूटनीती का सबसे बड़ा हमला था। इमरान खान को प्रधानमत्री मोदी से इसकी बेरुखी की उमीद नहीं थी। इमरान खान ने सपनों भी नहीं सोचा होगा कि रूस और चीन के सामने उसकी इस कदर हवा खराब हो जाएगी। आखिरकार पा थारमते मोदी और इमरान खान आमने सामने आए।